व्यक्ति के व्यक्तित्व और व्यवहार यानी कि बिहेवियर और पर्सनैलिटी को एक आकार, एक शेप देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। लगन को हम राइजिंग साइन या एसेंडेंट भी कहते हैं और ये वह राशि है जो किसी व्यक्ति के जन्म के समय पूर्व क्षितिज में यानी कि ईस्टर्न होराइजन में उदय हो रही थी। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर Sundeep Katarria और स्वागत है आपका आप ही के चैनल पर। तो आइए जानते हैं कि क्या है मकर लगन वालों के प्रमुख व्यवहार गुण। मकर लगन वालों में कुछ अच्छे व्यवहार गुण होते हैं, इनमें से कुछ महत्वपूर्ण है प्रैक्टिकल यानी कि व्यवहारिक। मकर राशि वाले अपनी व्यवहारिकता और संतुलित सोच के लिए जाने जाते हैं। वे कठिन परिस्थितियों में भी तार्किक रूप से यानी कि लॉजिकली सोचने और तर्क संगत निर्णय, रैशनल डिसीजन लेने में सक्षम होते हैं। अगला गुण है इनका स्ट्रॉन्ग वर्क एथिक्स यानी कि मजबूत कार्य नैतिकता। इनके पास एक मजबूत कार्य नैतिकता भी होती है और वे लंबे समय तक फोकस और प्रोडक्टिव रह सकते हैं यानी कि केंद्रित और उत्पादक रह सकते हैं। इनके पास जिम्मेदारी की एक मजबूत भावना होती है और वे बहुत सारे काम एक साथ करने में सक्षम होते हैं। तो इसलिए इनका अगला गुण होगा रिस्पॉन्सिबल यानी कि जिम्मेदार। मकर राशि वालों का एक जिम्मेदार होना स्वाभाविक है, इसलिए वे अपनी जिम्मेदारी और भरोसेमंदता यानी डिपेंडेबिलिटी की भावना के लिए जाने जाते हैं। वे विश्वसनीय होते हैं और उन पर प्रतिबद्धताओं यानी कि कमिटमेंट का पालन करने के लिए भरोसा किया जा सकता है। वे बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड हिंदी में संगठित होते हैं और वे अपनी जिम्मेदारियों को प्रभावी ढंग से प्राथमिकता देने में सक्षम होते हैं। मकर राशि वालों का अगला गुण है कि ये बहुत ही पारंपरिक यानी ट्रेडिशनल होते हैं। परंपरा को लेकर इनके अंदर एक मजबूत भावना होती है और जीवन के प्रति इनका दृष्टिकोण थोड़ा रूढ़िवादी होता है यानी ट्रेडिशनल होता है। इनके पास अथॉरिटी और परंपरा के लिए एक मजबूत सम्मान होता है और उन्हें अक्सर भरोसेमंद और स्थिर होने के रूप में देखा जा सकता है। अगला गुण है ऑर्गेनाइज्ड यानी कि संगठित। मकर राशि के जातक बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड होते हैं और प्राथमिकताओं यानी कि प्रायोरिटीज को अच्छी तरह से समझते हैं। वे बहुत सारे काम एक साथ करने में सक्षम होते हैं और बड़े ही इफेक्टिव वे से यानी प्रभावी ढंग से अपने समय और संसाधनों, टाइम और रिसोर्सेज का प्रबंधन करने में, को मैनेज करने में बड़े ही सक्षम होते हैं। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगा कि क्या आप अपनी कुंडली का खुद विश्लेषण करना चाहते हैं, सीखना चाहते हैं? अगर आपका उत्तर हाँ है तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि हमने ज्योतिष यानी कि Astrology, अंक ज्योतिष अर्थात Numerology, Prashna Shastra के अलग-अलग Video Courses बनाए हुए हैं, जिनके द्वारा आप बहुत आसानी से अपने घर में बैठकर ज्योतिष विद्या को सीख सकते हैं। इन Courses को प्राप्त करने के लिए नीचे दिए गए लिंक पर आप क्लिक कर सकते हैं और ये लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, जहां से आप इन Courses को प्राप्त कर सकते हैं। आइए अब आगे बढ़ते हैं। मकर राशि वाले लोग बहुत ही एम्बिशियस होते हैं, महत्वाकांक्षी होते हैं। मकर राशि को अगर आप देखें तो ये एक गोट, एक बकरी द्वारा दर्शाई जाती है। मकर राशि वाले लोग महत्वाकांक्षा और सेल्फ ड्राइव के लिए भी जाने जाते हैं। वे अत्यधिक प्रेरित और लक्ष्य उन्मुख होते हैं, यानी कि इंस्पायर्ड होते हैं और टारगेट ड्रिवन होते हैं और हमेशा अपने करियर और पर्सनल लाइफ में सफलता पाने की दिशा में काम करते रहते हैं। मकर राशि के लोग अक्सर अपने व्यवहार और भावों में रिजर्व्ड होते हैं। वे भावनात्मक तौर पर जल्दी से दूसरों के साथ खुलते नहीं हैं और अपनी भावनाओं को अपने तक ही रखते हैं। वे दूसरों के ध्यान का केंद्र बनने की इच्छा नहीं रखते हैं। मकर राशि वाले लोग अपने धैर्य और संतुष्टि में देरी स्वीकार करने की क्षमता के लिए जाने जाते हैं। मतलब ये काम करते रहेंगे बहुत ही धैर्य के साथ, पेशेंट होकर, और ये नहीं कहेंगे कि अभी अभी काम किया तो अभी अभी रिजल्ट क्यों नहीं आया। ये वेट कर सकते हैं, इंतजार कर सकते हैं, क्योंकि वे समझते हैं कि सफलता अक्सर कड़ी मेहनत और दृढ़ता से आती है और वे अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए आवश्यक समय और प्रयास करने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं। जैसा कि मैं हर वीडियो में कहता हूं, ये ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि प्रत्येक व्यक्ति यूनिक है और ये व्यवहार गुण यानी कि Behavioral Qualities एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति से काफी भिन्न हो सकती हैं। इसके अतिरिक्त वैदिक ज्योतिष न केवल लगन पर विचार करता है, बल्कि कुंडली में नौ ग्रह, नक्षत्र और अन्य ज्योतिषीय फैक्टर्स की स्थिति पर भी विचार किया जाता है, जो किसी व्यक्ति के व्यवहार और व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं। अंत तक वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। हमें उम्मीद है कि आपको ये वीडियो जानकारीपूर्ण और उपयोगी लगा होगा। यदि आपके कोई प्रश्न है और यदि आप अन्य ज्योतिषीय संकेतों के बारे में अधिक जानना चाहते हैं तो आप हमें नीचे कमेंट्स में बताइए। इस तरह के और वीडियोस के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, इससे हमारा प्रोत्साहन बढ़ता है।